हेलो फ्रेंज मैं हूँ नीला मिश्रा और आज आपके लिए लाई हूँ एक नया लेसन पास्ट पॉर्फिक टेंस आपने पास्ट टेंस के बारे में पहले भी सुन चुके होंगे अगर आपने नहीं सुना है तो आप मेरे पहले की वीडियो देख सकते हैं पास्ट इंडेफिनेट की तरह ही पास्ट पॉर्फिक भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टेंस है पास्ट टेंस होता क्या है पास्ट पॉर्फिक टेंस का यूज हम तब करते हैं जब कोई काम हुमारा कम्प्लीटली पूरा हो चुका होता है जैसे जूली अपना काम पूरी तर पास्पर्फेक्टेंस का यूज हम तब भी करते हैं जब कोई पास्प में घटना घटी हो और उसी के साथ कोई और घटना भी घटी हो एक्जाम्पल, कम्प्यूटर प्रैश होने से पहले मैंने अपने सारे डॉक्मेंट सेफ कर लिये थे इस सेंटेंस में घटना क्या घटी कि कम्प्यूटर प्रैश हो गया हो और मेरा एक्शन क्या था कि मैंने उससे पहले अपने सारे डॉक्रमेंट सेफ कर लिये थे इस सेंटेंस को बनाने के लिए पहले हमें ये दिखना होगा कि सबसे पहले क्या काम हुआ सबसे पहले हुआ कि मैंने अपने सारे document सेव कर लिये थे Computer crash होने से खहले इस sentence को बनाने के लिए हम पहले लगाएंगे Past profit यानि I had saved my all document before computer crashed इसी को हम एक और example के थूँ समझते हैं मेरे station पहुचने से पहले train जा चुकी थी तो यहाँ पे सबसे पहले action क्या हुआ है कि train जा चुकी थी The train had departed मेरे station पहुचने से पहले Before I reached at station Negative में हम had not plus V3 का इस्तमाल करते हैं इसका example है उसने मुझे अपने शादी में invite नहीं किया था He had not invited me in his wedding Interrogative structure में सबसे पहले हम had फिस subject, verb की third form and then object का यूज़ करते हैं इसका example है क्या आप चिडियोगर भूने गए थे Had you visited zoo Interrogative negative structure में सबसे पहले हम had plus not फिस subject और V3 then object का इस्तमाल करते हैं इसका example है क्या आपने gym join नहीं की थी Hadn't you joined gym I hope कि आपको आज का lesson समझ में आया होगा अगर आपको कोई वीडियो दे तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हैं मिलते हैं next video में तब तक के लिए keep learning, keep watching